Welcome guys to the most happening, enjoyable and memorable journey of your life, that is CA Foundation. You have chosen this course CA. ये CA एक ऐसा कोर्स है जो कई लोगों का ड्रीम है। You are quite lucky कि आप लोगों ने ये डिसीजन लिया, हमें CA करना है और आपने CA Foundation की पढ़ाई स्टार्ट की है। सो, आज मैं CA Raunak Agarwal, faculty of accounts, आपको इस CA के पहले जो एंट्रेंस एग्जाम होती है CA Foundation, CA Foundation का अकाउंटेंसी सब्जेक्ट पढ़ा होगा। तो एक थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो ले लेते हैं मेरे बारे में और ब्रीफ इंट्रो ले लेते हैं अकाउंटेंसी के बारे में, क्योंकि इसके पहले किसी ने भी अकाउंटेंसी नहीं पढ़ा है। तो अकाउंटेंसी क्या है, क्यों है, क्यों करना है, ये हम समझेंगे इस सेशन में। तो my dear friends, myself CA Raunak Agarwal, I am chartered accountant by profession but I am tutor by passion. मेरा पहले से ही पैशन था teaching का and that's why I am here. मैं आपको पढ़ाऊंगा अकाउंटेंसी। आपके मन में सवाल आ रहा होगा, सर ये अकाउंटेंसी है क्या, ये अकाउंटेंसी किस खेत की मूली है, हमारे तो कोर्स में ही चार्टर्ड अकाउंटेंट लिखा है सर, तो ये अकाउंटेंसी है क्या? ये इतना ही इंपॉर्टेंट है तो टेंथ तक के हमें क्यों नहीं पढ़ाया गया है कभी तक? तो माय डियर फ्रेंड्स, अकाउंटेंसी एक बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट है। अकाउंटेंसी एक बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट है जिसका वेटेज है हंड्रेड मार्क्स। आपके CA Foundation में अकाउंटेंसी करीब करीब हंड्रेड मार्क्स के लिए आता है। और एक बात आप जान लो कि इसके पहले आज जो पॉइंट है, इस पॉइंट के पहले किसी ने भी लाइफ में अकाउंटेंसी नहीं पढ़ा है। तो अगर टेंथ तक के आपका स्कोर कम था या टेंथ तक के आपका पढ़ाई में मन नहीं लगता था, आज आप CA Foundation कर रहे हो, तो आपके बाजू में जो स्टूडेंट बैठा है अगर वो ऑल इंडिया रैंक वन भी है तो भी यहाँ पे सब इक्वल है। सभी स्टूडेंट्स एक इक्वल प्लेटफॉर्म पे आ गए। आज हम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, आज एक हम नया सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं जो आज से पहले कभी न किसी ने नहीं पढ़ा, तो हम मन लगा के बेसिक से ही अच्छे से पढ़ सकते हैं। आज हम शुरुआत एकदम बेसिक से ही अच्छे से कर सकते हैं। तो आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू दे देता हूं मैं अकाउंटेंसी सब्जेक्ट में हमें फाउंडेशन लेवल पे क्या पढ़ना है। एक रफली फाइव मिनट्स में मैं आपको बता देता हूं कि Accounts के सिलेबस में होता क्या है।
जैसे जैसे हमारे सेशंस आगे बढ़ते जाएंगे, मैं आपको पूरा फॉर हम आपको पूरा फॉर्मेट भी बताएंगे कि किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, किस तरह से क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन होते हैं, कौन से टॉपिक का कितना वेटेज है, कौन से टॉपिक की ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, कौन से टॉपिक की कम प्रैक्टिस करनी है, कहाँ से थ्योरी के सवाल आते हैं, कहाँ से प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं। तो डोंट वरी गाइस, जैसे जैसे हमारे सेशंस कमेंस होते जाएंगे, जैसे जैसे हमारे लेक्चर्स आगे बढ़ते जाएंगे, आपका अकाउंटेंसी पे ग्रिप आता जाएगा। और trust my words, mark my words, accountancy आपका one of the most favourite and आपका प्लस पॉइंट बन जाएगा, आपकी स्ट्रेंथ बन जाएगा। अगर आपको अकाउंटेंसी अच्छे से जमती है, अगर आपके Accounts के फंडे एकदम क्लियर है, तो मार्क माय वर्ड्स आपको सीए बनने से कोई नहीं रोक सकता। आपका जो ड्रीम है, आपके नाम के आगे जो प्रीफिक्स लगाना चाहते हो आप, चार्टर्ड अकाउंटेंट, वो लगाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। अगर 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 आपका अकाउंटेंसी ये सब्जेक्ट स्ट्रांग पॉइंट है। एंड आई प्रॉमिस यू कि आप जब ये मेरे आप जब ये हमारे Accounts के लेक्चर्स अटेंड करोगे, आपको अकाउंटेंसी में एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस मिलेगा और जिसके वजह से आपको Accounts ही नहीं बचे हुए सब्जेक्ट्स में भी एक बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि सीए एग्जाम्स में होता क्या है, सिर्फ एक सब्जेक्ट पास कर लेने से हम सीए नहीं बन जाते, हमें सारे सब्जेक्ट्स में बेसिक एक क्राइटेरिया होता है 40% 50% उतना हमें पास करना होता है। ये कैसा होता है सर, 40% कितना है, 50%, वो सारी डिटेल में हम जैसे जैसे हमारे सेशंस लेक्चर्स आगे कमेंट्स होते जाएंगे वैसे वैसे मैं आपको और इसकी इंफॉर्मेशन देता जाऊँगा। आज इस सेशन को हम एकदम ब्रीफ रखते हैं, Accounts का सिर्फ सिलेबस समझते हैं और हमारी जो जर्नी है सीए की ये काफ़ी लंबी है, तो ये जर्नी के जो अनटोल्ड अनटर्न्ड पेजेस है वो भी मैं आपको बताऊंगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि फाउंडेशन क्या होता है, इंटर क्या होता है, फाइनल क्या होता है, आर्टिकलशिप कैसी होती है, आर्टिकलशिप कहाँ करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, आ, कितने आज पढ़ा पढ़ाई करनी है, ये सारी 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 ढेर सारी बातें करेंगे हम। ये जर्नी सिर्फ हमारी पढ़ाई की नहीं रहेगी। ऐसा नहीं होगा कि मैं आपको आगे सिर्फ Accounts पढ़ाऊंगा टू आवर्स और चला जाऊंगा। मैं आपसे ढेर सारी बातें करूंगा लाइफ को लेके, अकाउंटेंसी को लेके एंड सीए कोर्स को लेके। सीए कैसे करना है, कैसे पास करना है, कैसे पढ़ना है, ये सारी सारी बातें हम करेंगे। आप बने रहिए, देखते रहिए। तो अभी आज ज़्यादा नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि आपका लंबा वेकेशन हो गया है, कोरोना का ये एक वेकेशन ही तो चल रहा है ना आप लोग का। तो आपको एक बेसिक ओवरव्यू दे देता हूं कि CA Foundation में हमने Accounts में क्या पढ़ना है। तो CA Foundation में अकाउंटेंसी में एक है थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क नाम का टॉपिक है। देखो Accounts कैसा है, Accounts एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हुआ होता है, प्रैक्टिकल। इसमें अराउंड 80 टू 85 मार्क्स के न्यूमेरिकल्स आते हैं, 80 टू 85 मार्क्स के न्यूमेरिकल्स आते हैं और बची हुई थ्योरी आती है, बची हुई थ्योरी आती है, ठीक है।
तो जो इनिशियल दो तीन टॉपिक्स है ये थ्योरी के टॉपिक्स है और एकदम बेसिक फंडामेंटल टॉपिक्स है। ये बताते हैं कि अकाउंटिंग क्या है, मीनिंग क्या है अकाउंटिंग का, अकाउंटिंग कहाँ यूज होती है, ऐसे बेसिक बेसिक बातें हैं इसमें। अकाउंटिंग कंसेप्ट, प्रिंसिपल, देखो कोई भी चीज़ का कुछ रूल होता है, कोई प्रिंसिपल होता है। जैसे कि हम टू व्हीलर ड्राइव कर रहे हैं तो ड्राइविंग का एक रूल होता है, एक लेफ्ट हैंड ड्राइव है, रेड लाइट दिखा तो रुकना है, ग्रीन सिग्नल दिखा तो चलना है, है ना, एक कंसेप्ट होता है, प्रिंसिपल होता है। तो सर उसी तरह अकाउंटेंसी, अकाउंटेंसी के अपने खुद के कुछ प्रिंसिपल्स है, अपने खुद के कुछ कंसेप्ट है, कुछ कन्वेंशंस है, ठीक है। तो वो क्या है वो हम पढ़ेंगे। अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी, देखो अकाउंटिंग एक लैंग्वेज है। जब हम बचपन में पढ़ाई स्टार्ट किए थे तो A for apple, B for ball, C for cat, हमें सिर्फ एक एक वर्ड समझता था, लेकिन हम सेंटेंस बना पाते थे क्या? नहीं। लेकिन हमने क्या किया, भरोसा किया, ट्रस्ट किया, हम आगे पढ़ते गए पढ़ते गए और आज हमें इंग्लिश आ गई है। ठीक उसी तरह एक हम नया सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, एक नई लैंग्वेज पढ़ रहे हैं, अकाउंटेंसी। तो हो सकता है कि आज मैं कुछ वर्ड्स ऐसे यूज कर लूँ जो आपने कभी सुने ही ना हो, या आपने सुने हो लेकिन आपको उसका मतलब नहीं पता हो। तो don't worry my dear friends, धीरे धीरे जैसे जैसे हमारी जर्नी आगे बढ़ते जाएगी वैसे आपके धीरे धीरे वोकैबुलरी अकाउंटेंसी की क्लियर होती जाएगी। एंड एक स्पेशल टॉपिक ही है हमें अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी, उसमें मोस्ट ऑफ द accounts में यूज होने वाले वर्ड्स का मीनिंग आपको दे दिया जाएगा इसमें। फिर बाद में आता है कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये एक इंपॉर्टेंट है। मैं आपको डिटेल में, जैसे हमारा थोड़ा सा सेशन कमेंस हो जाते हैं, मैं डिटेल में आपको इनमें सवाल कैसे आते हैं और जैसे कि अब यहाँ नौ यूनिट्स है तो नौ यूनिट्स में इंपॉर्टेंट यूनिट्स कौन से है, एग्जाम्स में क्वेश्चन कौन से यूनिट से ज़्यादा आते हैं। जी हाँ, हमारे हमने इतनी स्टडी कर रखी है कि कौन से टॉपिक से ज़्यादा सवाल आते हैं, कौन सा टॉपिक इंस्टीट्यूट इग्नोर करता है, ये सारी बातें हमारी स्टडी में हो चुकी है। तो पढ़ाई के दौरान हम आपको ये सब बताएंगे कि कौन से टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन से टॉपिक कम इंपॉर्टेंट है और कौन से टॉपिक्स में से किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, वो सारी चीज़ें हम डिटेल में समझेंगे। वेटेज हम समझेंगे कि कौन से टॉपिक का कितना वेटेज है। अभी तो बस एक गुफ्तगू हो रही है, बातचीत हो रही है कि हमारा सिलेबस क्या है, हम ये देख रहे हैं बस। फिर एक कंटिंजेंट असेट्स वाला टॉपिक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अकाउंटिंग पॉलिसीज, बाद में accounting as a measurement discipline, ये एक दो एक दो पेज के टॉपिक्स है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन फाउंडेशन लेवल पे इस पे से ज़्यादा सवाल नहीं आते हैं। इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ठीक है। बाद में देखेंगे अकाउंटिंग प्रोसेस, अकाउंटिंग की प्रोसेस क्या है, अकाउंटिंग की प्रक्रिया क्या है, कि Accounts कहाँ से स्टार्ट होता है, रिकॉर्डिंग कब होती है, फिर उसकी अलग अलग बुक्स कैसी है, कि जैसे इनिशियल एंट्री कहाँ होती है, फिर जर्नल, जर्नल में क्या होता है, जर्नल से लेजर में पोस्टिंग कैसे होता है, ट्रायल बैलेंस कैसे एक्सट्रैक्ट होता है, सब्सिडरी बुक्स क्या होती है, कैश बुक क्या होती है, और कुछ गलतियां होती है तो उसको रेक्टिफाई कैसे करना है, ये सारी सारी बातें हम सीखेंगे Accounts के सेशंस में। बाद में देखेंगे बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। जैसे कि कई बार आपने देखा होगा बैंक में कुछ अंकल झगड़ते रहते हैं, मैंने दस हजार रुपये डाले थे बैंक में लेकिन मेरे अकाउंट में नहीं दिख रहे। बैंक के अकॉर्डिंगली हमारा बैलेंस कुछ दिख रहा है और हमारे अकॉर्डिंगली हमारा बैलेंस कुछ और है, दोनों के बैलेंस में वेरिएशन है। तो ये वेरिएशन क्यों है वो हम रिकंसाइल करेंगे, जो भी डिफरेंस है वो हम ढूंढ निकालेंगे। कौन से टॉपिक में? बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में। Inventories, again most simple and most interesting topic, inventories. Inventories मतलब क्या होता है कि हमारे शॉप में जो माल रखा है, जो स्टॉक है, उसकी वैल्यू कितनी है साहब, उसकी वैल्यू कितनी है, तो वैल्यूएशन सीखेंगे हम इसमें। डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन क्या होता है sir? Chill chill chill, don't worry guys, पहला दिन है, पहली बार आप Accounts पढ़ रहे हो तो डेप्रिसिएशन शायद आपको नहीं पता है। डेप्रिसिएशन मतलब होता है घसारा, कोई भी चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू कम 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 होती जाती है। जैसे कि आईफोन है, हमने एक लाख रुपए का आईफोन लिया और क्या एक साल बाद वो एक लाख रुपए में वापस रीसेल हो जाएगा क्या? नहीं। क्यों नहीं होगा? सेकेंड हैंड हो गया है सर, वो यूज हो गया है, उसकी वैल्यू कम हुई है, तो वो कितनी कम हुई है, कैसे कैलकुलेट करना है, वो हम सीखेंगे इस टॉपिक में, concept and accounting of depreciation. फिर बाद में कुछ स्पेशल ट्रांजैक्शंस आ जाते हैं, जैसे कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज होते हैं, sale of goods on approval और रिटर्न बेसिस। हमने सामने वाले को गुड्स सेल कर दिए, उसके यहाँ रखा हुआ है और वो हमें कंफर्मेशन देगा कि उसे वो गुड्स चाहिए या नहीं। अगर उसने अप्रूव किया तभी हम हमारे बुक्स में सेल हुआ ऐसा बताएंगे, ठीक है। कंसाइनमेंट होता है, एक average due date, account current, ये कुछ टॉपिक्स है, ये आपने कभी सुने नहीं होंगे, लेकिन हम जब स्टार्ट करेंगे तब इसमें डिटेल में चर्चा करेंगे। आप मान लीजिए आप आप Accounts के एकदम भीष्म पितामह बनने वाले हो, आप अकाउंटेंसी के एकदम भीष्म पितामह, मतलब आपको कोई रोक नहीं सकता अकाउंटेंसी में, हम उस तरह से अकाउंटेंसी पढ़ने वाले हैं। बाद में आता है preparation of final accounts of sole proprietor. Sole proprietor मतलब सोनू, सोनू अगर अकेला बिजनेस कर रहा है तो उसे सोल प्रोप्राइटर कहते हैं। तो सर और भी कुछ होता है कि? यस, क्या होता है सर? पार्टनरशिप फर्म्स होती है, कंपनी Accounts होती है, तो अलग अलग तरीके की लीगल एंटिटीज होती है, ये भी हम समझेंगे बेसिक इंट्रोडक्टरी टॉपिक्स में। तो बाद में देखेंगे पार्टनरशिप के Accounts की, अगर दो या दो से ज़्यादा लोग मिलके अगर बिजनेस कर रहे हैं तो उनके बुक्स ऑफ Accounts कैसे मेंटेन होंगी, उनकी अकाउंटिंग कैसे होंगी, वो देखेंगे। फिर उसमें देखेंगे गुडविल क्या होता है, नया पार्टनर कोई हमारे ज्वाइन कर रहा है तो उस टाइम पे क्या एडजस्टमेंट करना है, कोई एग्जिस्टिंग पार्टनर छोड़ के जा रहा है, रिटायर हो रहा है तो वैसे टाइम पे बुक्स में क्या एडजस्टमेंट करनी है, किसी पार्टनर की डेथ हो रही है तो उस टाइम पे क्या हमें रिकॉर्डिंग करना है। बाद में हम देखेंगे financial statement of NPO, not for profit organisation, ऐसी संस्था है जो चैरिटी करती है, जो कुछ सोशल काम करती है, जिनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं होता है, हम उनकी बुक्स ऑफ Accounts भी देखेंगे, उनकी बुक्स कैसे मेंटेन करनी है। एट लास्ट हम देखेंगे कंपनी Accounts, रिलायंस इंडस्ट्रीज की बुक्स ऑफ Accounts कैसे मेंटेन करनी है, शेयर क्या होता है, शेयर कैपिटल क्या है, इक्विटी शेयर क्या है सर, प्रेफरेंस शेयर क्या है सर, शेयर तो अभी समझा था सर, अब डिबेंचर्स क्या है। चिल गाइस, ये सब हम समझने वाले हैं, एक हंसी म-, हंसी मजाक करते हुए हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो ये था एक ब्रीफ ओवरव्यू ऑफ आपके syllabus CA Foundation accountancy. So welcome back guys, let's start. अब हम स्टार्ट करेंगे अकाउंटेंसी का बेसिक फंडामेंटल्स। ओके, सो आज मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि इसके पहले आपने कभी अकाउंटेंसी नहीं पढ़ी है, इसके पहले लाइफ में आपने कभी Accounts ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ा है। ये अज्यूम करके आज का मैं सेशन स्टार्ट करता हूँ। मैं आपको एकदम बेसिक से बताऊंगा कि अकाउंटेंसी क्या है, कैसे करनी है, इसके फ़ायदे क्या है, इसके स्ट्रीम्स क्या है, ये कहाँ कहाँ यूज़ हो सकता है, इसके यूज़र्स कौन कौन है, इसके बेनिफिट्स क्या है, इसे कैसे बनाना है, ये सारी बातें हम देखेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है कि अकाउंटेंसी जो है वो प्रैक्टिकल है। अकाउंटेंसी मोस्टली प्रैक्टिकल है। इनफैक्ट हमारे एग्जाम्स में भी Accounts में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ही आएंगे, 80 टू 90 मार्क्स के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएगा और बचा हुआ आएगा थियोरी, ठीक है। तो अकाउंटेंसी एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, इससे मोस्टली 80 टू 90% मार्क्स प्रैक्टिकल सवाल आते हैं और बचा हुआ 10 से 15-20 नंबर का इसमें से थियोरी आता है, ठीक है। लेकिन आ, मान लो अगर मैं आपको एक बुक दे दूं how to ride a bicycle, ठीक है, साइकिल कैसे चलानी है, अगर मैं आपको ये बुक दे दूं 100 पन्नों की, आप वो पढ़ लोगे और बुक पढ़ के हो गया आपका, बुक बंद किया, आपने साइकिल ली और साइकिल चलाना स्टार्ट किया, ऐसा होगा क्या? नहीं। क्या होगा? आप धड़ाम से गिर जाओगे। क्यों? क्योंकि साइकिल चलाना एक प्रैक्टिकल चीज है, है ना। जब तक आप खुद पैडल मार के चलाते नहीं हो, एक दो बार गिरते नहीं हो, तब तक आप साइकिल चलाना नहीं सीखोगे, है ना। ऐसा नहीं कि बुक पढ़ लिया और साइकिल चलानी आ गई। सेम गोज विद स्विमिंग। अगर मैं आपको एक 100 पन्नों का बुक दे दूं कि स्विम कैसे करना है, कैसे हाथ घुमाना है, कैसे पैर चलाना है, ठीक है, आ, सांस कैसे लेनी है, ये सारी एक बुक मैंने डिटेल में दे दिया और आपको एक 25 फीट के टैंक में कूदने को कह दिया, जंप लगा, तो आप तैर पाओगे क्या? नहीं। ठीक उसी तरह Accounts है, भले ही Accounts में एग्जाम में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हो 80 टू 90 मार्क्स के, लेकिन ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हम कब सॉल्व करेंगे? जब हमें इसकी थ्योरी पता हो।
जब हमें पता है कि डेबिट किसे कहते हैं, क्रेडिट किसे कहते हैं, डेटर्स कौन होते हैं, क्रेडिटर्स कौन होते हैं, बिल्स रिसीवेबल्स क्या होते हैं, बिल्स पेएबल्स क्या होते हैं, डिस्काउंटिंग क्या होती है, जब हम ये सारी टर्मिनोलॉजी सीखेंगे, जब हम सारी थेरीज पढ़ेंगे, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स क्या होती है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होती है, तब हमें एकदम प्रैक्टिकली इसे अप्लाई करते आएगा, है ना। तो इसीलिए हम स्टार्ट करेंगे थेरी से, बेसिक्स देखेंगे कि अकाउंटेंसी क्या है, बुक कीपिंग क्या है, कैसे बुक्स मैनेज करनी है, कैसे हमको रिकॉर्ड करना है, ये सारी बातें हम एकदम बेसिक डिटेल्स में देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अकाउंटेंसी से, ठीक है। ये हमारी नोट्स है, तो स्टार्ट करते हैं हम अकाउंटेंसी से। आपको एक रजिस्टर बनाना, एक नोटबुक बनानी है जिसमें मैं जो भी लिखा रहा हूँ वो आपको लिखना है और जो भी क्वेश्चन आंसर्स हम सॉल्व करते हैं वो भी आपको उसमें लिखना है, ठीक है। तो अकाउंटेंसी पढ़ने के लिए हमें दो तीन बेसिक रिक्वायरमेंट है। एक है हमारे पास एक रजिस्टर होना चाहिए, सेकंड है हमें कैलकुलेटर, हमारे पास एक कैलकुलेटर होना चाहिए। जी हाँ, फाउंडेशन में कैलकुलेटर अलाउड है और आ, आप अकाउंटेंसी में कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ में आई गेस अलाउड नहीं है, लेकिन CA Foundation में कैलकुलेटर अलाउड होता है। और इसी के साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको आपका ब्रेन कैरी करना है, आपको आपका ब्रेन कैरी करना है हर लेक्चर में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, अकाउंटेंसी क्या है। Accountancy it is a process, आपको लिखना है मेरे साथ ही साथ, it is a process of identifying, ठीक है, हम कुछ आइडेंटिफाई करते हैं, मेजर करते हैं, measuring, identifying, measuring and communicating, and communicating economic information. क्या इकोनॉमिक इंफॉर्मेशन, ठीक है, आपको लिखना है साथ ही साथ, to permit informed judgment and decisions by the users. सब ऊपर से गया सर, क्या पढ़ाया आपने बेटा, अभी हम सिर्फ पढ़ना स्टार्ट किए, आप लिखते जाओ, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अकाउंटेंसी क्या, accountancy is a process of identifying, measuring, communicating economic information to permit informed judgement and decision making by the users. क्या बोला सर, अभी भी नहीं समझा, ठीक है, हौसला रखो, सब समझ गया।
तो अकाउंटेंसी क्या एक प्रोसेस है। हम क्या कर रहे हैं, हम एक बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है। तो बिजनेस में हमारे बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं। तो देखो आ, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, ठीक है, बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है। तो जैसे कि मैंने रॉ मटेरियल खरीदा, ये क्या होगी, एक एक्टिविटी होगी, ये एक ट्रांजैक्शन हो गया। परचेज एक ट्रांजैक्शन हुआ। मैंने कुछ गुड्स बेचे, सेल्स किया, तो ये क्या हुआ, एक ट्रांजैक्शन हुआ। मैंने मेरे एम्प्लॉय को सैलरी पे की, सैलरी पे किया मतलब ये क्या हो गया, एक ट्रांजैक्शन हो गया। तो ट्रांजैक्शन मतलब क्या होता है, एक्टिविटी। ट्रांजैक्शन मतलब क्या होता है, एक्टिविटी, जो हम day to day business business में करते हैं। हम डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते हैं बिजनेस में, तो उन एक्टिविटीज़ को अकाउंटेंसी की टर्म्स में कहते हैं ट्रांजैक्शंस, ठीक है। मान लो हम बचपन में जब फर्स्ट स्टैंडर्ड में थे, जब हम इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट किए थे, तो हमें पूरे अल्फ़ाबेट्स के मीनिंग पता थे, पूरे वर्ड्स के मीनिंग पता थे क्या? नहीं। लेकिन हमने क्या किया, हमारे टीचर जो भी बता रहे थे हम सुनते गए। A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant. हम पढ़ते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए। पहले हमने अल्फ़ाबेट्स पढ़ी, फिर उन अल्फ़ाबेट्स को उन अल्फ़ाबेट्स से हमने स्पेलिंग्स बनाई, वर्ड्स बनाए, और उन वर्ड्स से हमने फिर वर्ड से हमने एक स्टेटमेंट, सेंटेंसेस बनाए, सेंटेंसेस से हमने पूरे पैराग्राफ्स बनाए। ठीक उसी तरह माय डियर फ्रेंड्स, अकाउंटेंसी में आपको पहली बार पढ़ रहे हो तो आपको हो सकता है कि कई टर्म्स ऐसे हो जो मैं बोल रहा हूँ आपने इसके पहले कभी सुने नहीं हो। डेटर्स, मैंने कहा डेटर्स, तो आपने इसके पहले लाइफ में कभी डेटर्स नहीं सुना होगा। तो घबराना नहीं है, जैसे जैसे हमारे सेशंस आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको एक एक अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी भी समझते जाएगी। आज का जो सेशन है वो थोड़ा ज़्यादा थेरोटिकल है, एकदम एकदम पोथी पुराण जैसा है, एक बेसिक बेसिक थ्योरी का लेक्चर है। इसके बाद के जो लेक्चर्स होंगे वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होंगे। एक स्टोरी के फॉर्म में हम पूरे अकाउंटेंसी को समझेंगे, Accounts की टर्मिनोलॉजी, Accounts में क्या वोकेबलरी यूज होती है, ये हम एक स्टोरी के फॉर्म में समझेंगे, ठीक है। तो अकाउंटिंग क्या है? अकाउंटिंग आइडेंटिफाई करता है किसको, ट्रांजैक्शंस को। तो ट्रांजैक्शंस मतलब क्या होता है, कोई भी एक्टिविटी जो हम कर रहे हैं बिजनेस में उसे हम कहते हैं ट्रांजैक्शंस। दूसरे क्या होते हैं, इवेंट्स होते हैं। इवेंट्स मतलब क्या होता है, end result of transaction, end results, end results of transactions, ठीक है। जैसे कि हमने सर साल भर बिजनेस किया, पूरे साल भर हमने बिजनेस किया, एंड में हमें क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ। तो ये प्रॉफिट क्या है, एक इवेंट है। प्रॉफिट क्या है, एक इवेंट है। ये क्यों हुआ ये इवेंट, क्योंकि साल भर हमने कुछ एक्टिविटी की, कुछ ट्रांजैक्शंस किए, तो उन ट्रांजैक्शंस का एंड रिजल्ट क्या है, इवेंट। उस ट्रांजैक्शंस का एंड रिजल्ट क्या है, इवेंट। और इवेंट क्या हुआ, हमने प्रॉफिट अर्न किया, ठीक है। तो हमने क्या किया, प्रॉफिट अर्न किया, ये क्या हुआ, एक इवेंट हुआ। तो ट्रांजैक्शंस क्या हुए, सेल्स, परचेस, सैलरी पेमेंट, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, ट्रांजैक्शंस हो गए। इवेंट क्या हो गया, एंड रिजल्ट, मतलब प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, क्लोजिंग स्टॉक है हमारे पास, ठीक है, ये चीज़ें क्या है, इवेंट्स। घबराना नहीं है, ट्रांजैक्शंस, इवेंट्स हम जब बेसिक टर्मिनोलॉजीज का लेक्चर देखेंगे तब भी हम ये फिर से कवर करेंगे। ये सिर्फ डेफिनेशन में आ रहा है इसलिए मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसा होता है कि साल भर में हम बहुत सारे ट्रांजैक्शंस करते हैं, ठीक है, हमने साल भर में कई ट्रांजैक्शंस किए, तो हम क्या कर रहे हैं, उन ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। अकाउंटेंसी में हम ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, हम अकाउंटेंसी में इवेंट्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, फिर उसको मेजर कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं अगर कहूँ कि हमने सैलरी पे की, हमने रामलाल, हमारा एम्प्लॉय है रामलाल, हमारा एम्प्लॉय है रामलाल, हमने रामलाल को सैलरी पे की, तो क्या हम हमारे बुक्स ऑफ Accounts में, हमारे बही खातों में ऐसा लिखेंगे हमने रामलाल को सैलरी पे की? कितनी सैलरी पे की हमें मेजर करना है, हमें अमाउंट लिखनी है। क्या लिखना है, कितनी सैलरी पे की, मेजर सैलरी कितनी, हाउ मच सैलरी हमने पे की है ना, हमने कितनी सैलरी पे की, मतलब हम ट्रांजैक्शंस आइडेंटिफाई करेंगे, हम इवेंट्स आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन उनको फाइनेंस के टर्म्स में, फाइनेंस के टर्म्स में हम उसे मेजर करेंगे, हम उसे फाइनेंस के टर्म्स में मेजर करेंगे। साहब ये बुक्स ऑफ Accounts है, साहब ये सिर्फ विटामिन एम की भाषा जानता है, साहब ये सिर्फ पैसों की भाषा जानता है। तो जितने भी ट्रांजैक्शंस है, जितने भी इवेंट्स है, जितनी भी एक्टिविटीज है, सबको हम कैसे रिकॉर्ड करेंगे, फाइनेंस के टर्म्स में, पैसों की टर्म्स में हम रिकॉर्ड करेंगे, है ना। तो कई ट्रांजैक्शंस, कई इवेंट्स ऐसे हो सकते हैं जो फाइनेंस के टर्म्स में नहीं है। जैसे कि हम कर रहे हैं बिजनेस, रामलाल ने हमसे छुट्टी मांगी, रामलाल ने कहा सर मौसम बड़ा सुहाना है, मैं महाबलेश्वर होके आता हूं, मुझे छुट्टी चाहिए। तो क्या हम इसे लिखेंगे क्या, रामलाल ने छुट्टी ली? नहीं। पैसों के टर्म्स में क्या आएगा कि उसकी उतनी सैलरी कम जाएंगी, लेकिन हम हमारे बुक्स में कहीं लिखेंगे क्या कि रामलाल ने छुट्टी ली? नहीं। अब मैं कहता हूं कि सर हमारे जो एम्प्लॉय है रामलाल, वो काफ़ी बुद्धिमान है, काफ़ी होशियार है, तो इससे मैं कहीं बुक्स में लिखूंगा क्या? नहीं, कहीं नहीं लिखूंगा। तो सर आप ऐसा कहना चाहते हो कि बुक्स ऑफ अकाउंट में सिर्फ हम फिनेंशियल टर्म्स में ही बात करेंगे? यस, हम सिर्फ वही ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करेंगे, सिर्फ वही इवेंट्स को रिकॉर्ड करेंगे जो हम मनी के फॉर्म्स में मेजर कर सकते हैं। ये हम देखेंगे फोर्थ फिफ्थ लेक्चर में। अकाउंटिंग प्रिंसिपल में एक होगा मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल। जैसे कि हम मैथ्स पढ़ते थे तो मैथ्स में हम रूल्स पढ़ते थे, प्लस मतलब क्या होता है, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, बॉडमास रूल, ये कुछ रूल्स होते थे। ठीक उसी तरह हमारे Accounts में भी अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स होते हैं, वो हम धीरे धीरे समझेंगे। एक उसमें का प्रिंसिपल है मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल, जो कि ये कहता है कि सिर्फ पैसों के टर्म्स में रिकॉर्ड करना है। अभी हम इस पे ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, जब हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल का लेक्चर देखेंगे तब हम उसे डिटेल में, बहुत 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 डिटेल में पढ़ेंगे। माय डियर फ्रेंड्स, आप Accounts के भीष्म पितामह बनने वाले हो, आप अकाउंटेंसी के गुरु बनने वाले हो, आपका Accounts में कोई हाथ नहीं पकड़ सकता। इतने डेप्थ में, इतने अच्छे से हम Accounts पढ़ने वाले हैं। ठीक है, हम सब कुछ कोरिलेट करने वाले, डे वन को जो पढ़ा वो डे लास्ट को भी पढ़ेंगे, हम कोरिलेट करते जाएंगे। ठीक है, तो हम सिर्फ फाइनेंस के टर्म्स में रिकॉर्ड करेंगे, तो हम मेजर करेंगे। ठीक है, फिर <clears throat> हमने क्या किया, हमने आइडेंटिफाई किया, हमने आइडेंटिफाई किया ट्रांजैक्शंस को। ठीक है, हमने अलग अलग ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई किया। उसके बाद में हम ट्रांजैक्शंस को क्या कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, क्वांटिफाई कर रहे हैं, मेजरमेंट। हम ट्रांजैक्शंस को मेजर कर रहे हैं, क्वांटिफाई कर रहे हैं। उसके बाद हम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे, हम ट्रांजैक्शंस को ट्रांजैक्शंस को हमारे बुक्स ऑफ Accounts में रिकॉर्ड करेंगे। सर रिकॉर्ड क्यों करने का है, याद रख लेते हैं ना, काय को पेन पेंसिल का खर्चा बढ़ाने का है साहब, काय को अकाउंटेंट को सैलरी देने की है साहब, हम याद रख लेंगे ना, रिकॉर्ड नहीं करेंगे सर। अच्छा जरा मुझे ये बताओ, अगर हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे तो क्या ऐसा हो सकता है कि हम कोई ट्रांजैक्शंस भूल जाए? भैया जी, भैया जी, भैया जी, हम क्या कर रहे हैं, हम बिजनेस कर रहे हैं, तो हम कोई एक एक्टिविटी कर रहे हैं क्या? नहीं, हम रोज परचेज कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, खर्चे कर रहे हैं, सैलरी पे कर रहे हैं, रद्दी बेच रहे हैं, स्क्रैप बेच रहे हैं, किसी को उधारी में माल बेच रहे हैं, बहुत सारे बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं। तो क्या आपको ये ऐसा लगता है कि इतने सारे ट्रांजेक्शन्स हम याद रख पाएंगे? इतने सारे ट्रांजेक्शन्स हम याद रख पाएंगे, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं, हम भूल सकते हैं। इसीलिए हमने पढ़ा था बचपन में, short pencil is better than long memory. हमने बचपन में पढ़ा था शॉर्ट पेंसिल या short pen is better than long memory. तो इसका मतलब है हमने लिख के रखना चाहिए, अगर हम भूल जाएंगे तो वो तो भूल ही गए ना। अब हमने किसी को उधारी पे माल बेचा है वन लाख रुपीस का, हमने किसी को क्रेडिट पे गुड्स सेल किए वन लाख के, अब हमें याद ही नहीं है कि हमने किसको कितना माल बेचा है, है ना। तो ये तो गलत बात होगी ना, सामने वाला थोड़ी हमें पैसा ला के देगा, हमें तो याद रखना होगा कि हमने किसे कितना माल बेचा है, कितना किससे पैसा लेना है, ये तो हमें ही याद रखना है ना। तो रिकॉर्डिंग, हम ट्रांजेक्शन्स को बुक्स ऑफ Accounts में रिकॉर्ड करेंगे। रिकॉर्ड करने के बाद में हम उसे क्लासीफाई करेंगे।
हम उसे क्लासीफाई करेंगे। देखो ट्रांजेक्शन्स कैसे हो रहे हैं, बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं, सेल्स हो रहा है, परचेज हो रहा है, इन्वेस्टमेंट हो रहा है, डेप्रीसिएशन चार्ज कर रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं, स्क्रैप बेच रहे हैं, तो बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं। तो हम जब रिकॉर्ड करते तो हम तो क्रोनोलॉजिकली डेट वाइज हम रिकॉर्ड करते जा रहे हैं जर्नल बुक में। जर्नल क्या होता है, जर्नल क्या होता है हम आगे समझेंगे, ठीक है। तो डरना नहीं है, बने रहना है। तो क्लासीफाई, तो हमें क्या करना है, हम सिर्फ रिकॉर्ड करते जा रहे हैं तो ये तो कुछ काम ही नहीं आएगा। हम इन्फॉर्म, हमें कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हमें चिंटू से कितना पैसा लेना है, हमने मोन्टू को कितना माल बेचा है, हमने सुभाष से कितना माल परचेस किया था। ये सारी चीज़ें हमारे पास लिखी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हमारे पास लिखी होनी चाहिए। बट ये सब तो हम लिख रहे हैं, लेकिन अगर मेरे पास कल चिंटू आ गया, चिंटू बोला अरे साहब अपनी तो लॉटरी लगी है, तुम्हारा जितना भी पुराना अगला पिछला हिसाब है सब ले लो। तो हम बोलेंगे अरे वाह, आज सूरज कहाँ से निकला, आज सूर्य कोनी कड़े, आज सुभाष इतने साल से जिसने मेरा पैसा नहीं दिया, उधारी पे माल लेके जाता है ये, आज वो पैसा देने आया है। तो हम बोलेंगे रुक मैं बताता हूँ। तो क्या सिर्फ हम पन्ने पलटाते रह जाएंगे क्या? अब सुभाष हफ्ते में एक बार माल लेके जा रहा है तो हमें तो कितने पन्ने पलटाना होगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस इंफॉर्मेशन को क्लासीफाई करेंगे, हम अलग अलग Accounts बनाएंगे, हम लेजर Accounts बनाएंगे। सुभाष का अलग, सोनू का अलग, मोनू का अलग, टोनू का अलग, चिंटू का अलग, चिंटी का अलग, सेल्स का अलग, परचेस का अलग, सैलरी का अलग, एक्सपेंसेस का अलग, रेंट का अलग, इलेक्ट्रिसिटी का अलग, ऐसे अलग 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 हम Accounts बनाएंगे, क्लासीफाई करेंगे। जो रेंट का खर्चा है वो रेंट की बुक में लिखेंगे, जो इलेक्ट्रिक का खर्चा है वो इलेक्ट्रिक की बुक में लिखेंगे, जो इंटरेस्ट का खर्चा है वो इंटरेस्ट के लेजर में लिखेंगे। अब लेजर, लेजर क्या होता है ये हम आगे के सेशंस में हमें सब समझ में आएगा, ठीक है। तो आपको बस इतना समझना है कि हम अकाउंटेंसी में क्लासीफाई भी करते हैं ट्रांजैक्शंस को, अलग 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 वेराइटी में क्लासीफाई करते हैं हम ट्रांजैक्शंस को। इसके बाद हम समराइज करते हैं, हम समराइज करते हैं। अब जैसे सोनू साल भर में पच्चीसों बार हमसे ट्रांजैक्शन किया है, तो इसको हम एंड में समराइज कर देंगे कि हमने सोनू को इतना गुड सेल किया है, इतना पैसा आया, इतना पैसा आना बचा है। तो हम ट्रांजैक्शंस को क्या करेंगे, समराइज करेंगे। कैसे? हम ट्रायल बैलेंस बनाएंगे। ओ सर अभी तो हमने ट्रायल, अभी तो हम कुछ समझ रहे थे, उतने में आप ट्रायल बैलेंस बोल दिए सर, ट्रायल बैलेंस क्या होता है? तो फिर से मैं यही कहूँगा, दिल थाम के बैठो, आगे वाले सेशंस में आपको ट्रायल बैलेंस क्या होता है सब समझेगा। तो हम समराइज करते हैं, हम एक ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाते हैं, हम बैलेंस शीट बनाते हैं। तो ये क्या होता है, समराइज का प्रोसेस होता है।
फिर ये बनने के बाद हम क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं, एनालिसिस करते हैं। हम एनालिसिस करते हैं कि हमारे कितना प्रॉफिट हुआ, हमें कितना मुनाफा हुआ, कितनी नफा झाला है, कितनी तोटा झाला है, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, कौन से प्रोडक्ट में कितना प्रॉफिट हुआ। भैया हम पेन भी बेचते हैं, हम पेंसिल भी बेचते हैं, हम पेन भी बेचते हैं, पेंसिल भी बेचते हैं, तो हमें प्रॉफिट पेन में ज़्यादा हुआ या पेंसिल में ज़्यादा हुआ, ये हम एनालाइज करेंगे। उसके बाद हम करेंगे इंटरप्रिटेशन। उसके बाद हम करेंगे इंटरप्रिटेशन। इंटरप्रिटेशन मतलब हम एनालिसिस के भी ऊपर करेंगे, प्रॉफिट हुआ तो कौन से प्रोडक्ट में कितना हुआ, कितना परसेंट किस में प्रॉफिट है। पेन में टेन परसेंट प्रॉफिट मार्जिन है, पेंसिल में फिफ्टीन है, तो हम ज़्यादा क्या बेचेंगे, फिफ्टीन वाला। तो इन सब चीज़ों को हम इंटरप्रेट करेंगे, एंड रिजल्ट पे आएंगे। और उसके बाद सबसे एंड में हम करेंगे कम्युनिकेशन, कम्युनिकेट मतलब जो हमने बुक्स ऑफ Accounts मेंटेन किए, जो Accounts किए वो हम कम्युनिकेट करेंगे किसे, फाइनेंशियल यूजर्स को, जो लोग हमारी बुक्स ऑफ Accounts यूज़ करते हैं उनको। तो कौन लोग यूज़ करते हैं, अभी हमारे यहाँ पे लिखा है इंटरनल यूजर्स होते हैं, एक्सटर्नल यूजर्स होते हैं, तो ये अभी हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ठीक है, आपको ये लिखना है, एक बार आप लिख लो, डेफिनेशन लिख लो, और ये थोड़ा रफ में स्क्रिबल कर लो, लिख लो थोड़ा ट्रांजैक्शन क्या है, इवेंट्स क्या है, एग्जाम्पल्स लिख लो। डेफिनेशन लिखनी है, एक रजिस्टर हमको मेंटेन करना है, एक रजिस्टर बनाना है, रजिस्टर में हमें सब कुछ लिखते चले जाना है, ठीक है। प्रोसेस, ये क्या थी, अकाउंटेंसी की प्रोसेस थी। हो गया डेफिनेशन लिख के, डेफिनेशन लिख लो फटाफट, जल्दी जल्दी। बहुत मजा आने, बहुत मजा आने वाला है ये सब्जेक्ट में। अकाउंटेंसी, अकाउंटेंसी पूरे कॉमर्स स्ट्रीम का बेसिस है, बेसिक्स है। अकाउंटेंसी पे ही पूरा कॉमर्स स्ट्रीम डिपेंडेंट है। चार्टर्ड अकाउंटेंट, चार्टर्ड अकाउंटेंट नाम में ही Accounts है, तो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये। लिखो आगे, ट्रांजैक्शंस क्या है, इवेंट्स क्या है, इसकी और डिटेल में ट्रांजैक्शन इवेंट्स आगे के टॉपिक्स में आएगा तो वो डिटेल में और लिख पाऊंगा मैं, अभी रफ में लिख लो आप बस।
ठीक है, प्रोसेस लिख लो। Identify, number two measurement, number three recording, fourth classifying, fifth summarising. First identify, second measurement, third recording, fourth classifying, fifth summarising, sixth analysing, next interpretation, interpretation और उसके बाद कम्युनिकेशन। ठीक है, हो गया लिख के एक बार सभी का, सभी का लिख के हो गया है। चलो ठीक है, एक बार टेक्स्ट में से देख लेते हैं। ये एग्जाम्पल आपको पढ़ना है, इंटरेस्टिंग है, एग्जाम्पल्स पढ़ोगे तो आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। ठीक है, एक बार टेक्स्ट में से देख ले। मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग, तो accounting is the art of recording, record करना है ट्रांजैक्शंस को, classifying and summarising in a significant manner and in terms of money. सिर्फ पैसों की भाषा, जो सिर्फ पैसों के टर्म्स में ट्रांजैक्शंस हैं उनको रिकॉर्ड करना है। जैसे कि हमारा कोई एम्प्लॉय है, उसकी डेथ हो गई, हमारे एम्प्लॉय की डेथ हो गई, तो इसमें कहीं पैसा इन्वॉल्व है क्या? नहीं, तो हम नहीं लिखेंगे। ऐसे ट्रांजैक्शंस, ऐसे इवेंट्स जिसमें पैसा इन्वॉल्व है, मनी इन्वॉल्व है, सिर्फ वही रिकॉर्ड करेंगे, which are in part at least of a financial character and interpreting the result. आखिरी में जो रिजल्ट आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है, लॉस आ रहा है, जो भी आ रहा है, उसको लास्ट में हम इंटरप्रेट करेंगे। ठीक है, अगली डेफिनेशन बोलती है identifying, identifying, measuring, communicating economic information to permit inform judgement and decision by the users. ठीक है, तो सिंपल है। The procedural aspect of accounting, accounting में प्रोसीजर क्या है? दो प्रोसीजर है। एक तो हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को जनरेट करते हैं। कौन सी इंफॉर्मेशन? फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। हाँ, हम इंफॉर्मेशन जनरेट कर रहे हैं, कौन सी इंफॉर्मेशन? फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हम जनरेट करते हैं और उसको यूज करते हैं। हम इंफॉर्मेशन जनरेट करते हैं और उसको यूज करते हैं। जैसे कि हमने बुक्स ऑफ Accounts बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाया, बैलेंस शीट बनाया, ये सब हमने बनाया। अब ये क्या हुआ, इसका मतलब हमने इंफॉर्मेशन जनरेट की। अब हम हमारे बुक्स ऑफ Accounts को देख के उसको यूज करेंगे। ये डिटेल में अभी आगे है यूजर्स, ये देखो आगे हमारा फ्लो चार्ट बना है यूजर्स, उसको यूजर्स कौन है, कैसे यूज करेंगे, ये सब अभी हम इसी सेशन में समझने वाले हैं। ठीक है, अब देखते हैं जनरेटिंग फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, इसी को हम कहेंगे प्रोसेस, अकाउंटिंग की प्रोसेस क्या है। तो पहला है आइडेंटिफिकेशन, हम ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करें। It involves observing activities and selecting those events that are considered of financial character. हम बहुत सारे ट्रांजैक्शंस करते हैं और बहुत सारे इवेंट्स होते हैं हमारे बिजनेस में, तो क्या हम हर एक ट्रांजैक्शन, हर एक इवेंट को रिकॉर्ड करते हैं क्या? नहीं, हम सिर्फ ऐसे ट्रांजैक्शन, ऐसे इवेंट्स को रिकॉर्ड करते हैं जो कैसे होते हैं, फिनेंशियल कैरेक्टर के होते हैं। कौन से कैरेक्टर के होते हैं? फिनेंशियल कैरेक्टर के। जैसे कि the value of human resource, changes in managerial policies और appointment of personnel are important. <coughs> हमारे जो एम्प्लॉयज़ है उनकी भी कोई कीमत है, हमारी जो ऑर्गेनाइजेशंस की पॉलिसीज है वो भी वैल्यूएबल है, लेकिन इनको हम बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये फिनेंशियल कैरेक्टर के नहीं है, ये फिनेंशियल कैरेक्टर के नहीं है। उसी तरह हमने सेल किया, हमने परचेज किया, तो इसमें क्या है, पैसा इन्वॉल्व है, इसमें कैश है या क्रेडिट है, ये पैसा इन्वॉल्व है, तो इसको क्या करेंगे हम, रिकॉर्ड करेंगे। तो हम पहले ट्रांजेक्शन्स आइडेंटिफाई करते हैं, हम ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं और रिकॉर्ड कौन से ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स करते हैं जिसमें पैसा इन्वॉल्व है, जो फिनेंस के टर्म्स में, जो फिनेंस के टर्म्स में अगर फाइनेंस है, जहाँ पे मनी है, जहाँ मनी है वहाँ खुशी है, जहाँ मनी है फिनेंशियल टर्म्स है, जहाँ विटामिन एम है, वही ट्रांजेक्शन्स को हम रिकॉर्ड करते हैं। हम आइडेंटिफाई करते थे कि क्या आइडेंटिफाई करते कि कौन सा इवेंट, कौन सा ट्रांजेक्शन बिजनेस से रिलेटेड है और बिजनेस से रिलेटेड नहीं है। जो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है उसको तो भूल ही जाओ, जो बिजनेस से रिलेटेड है उसमें फर्दर दो क्लासिफिकेशन आता है, देखते हैं उसमें फाइनेंस इन्वॉल्व है क्या या फाइनेंस इन्वॉल्व नहीं है। अगर फाइनेंस इन्वॉल्व है तो ही हम उसको रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। अब फाइनेंस इन्वॉल्व है लेकिन कितना इन्वॉल्व है, मेजर, हमने सैलरी पे की लेकिन कितनी पे की उसको हमको क्वांटिफाई करना है, उसको हमको मेजर करना है। तो सेकेंड स्टेज है measurement. It means quantification of business transaction, quantification of business transactions, business के जो ट्रांजेक्शन है उसको मेजर करना है। कौन से टर्म्स में? फाइनेंशियल टर्म्स में। ऑब्वियस सी बात है, हमारी करेंसी क्या है, हम मनी के टर्म्स में एक्सचेंज करते तो फाइनेंशियल टर्म्स में, ठीक है। काय में? रुपीज में। करेंसी क्या है इंडिया की? रुपीज, पैसा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, if an event, if an event cannot be quantified, cannot be quantified in monetary terms, it is not considered for recording in financial accounts. अगर ऐसा कोई ट्रांजैक्शन है, ऐसा कोई इवेंट है जो हम क्वांटिफाई नहीं कर सकते, जिसे हम मेजर नहीं कर सकते, जिसे हम पैसों की परिभाषा में बता नहीं सकते, उसे हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे, ठीक है। That is why Important items like appointment of a new managing director, signing of contracts or changes in personnel are not shown in the books of accounts. हमारे मैनेजर की डेथ हो गई, हमारे मैनेजर चलते रहे, चलता रहा वो, डेथ हो गई हमारे मैनेजर की, तो ये कहीं लिखेंगे क्या? नहीं लिखेंगे, क्योंकि पैसों की टर्म्स में हम इसे मेजर नहीं कर सकते सर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट था, इसे हाईलाइट करना है आपको। वैसे मैंने ब्लू में हाईलाइट कर रखा है, लेकिन फिर भी आप आपके बुक्स में जैसे भी मार्किंग करना है आप कर सकते हो, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये, ठीक है। आगे देखेंगे रिकॉर्डिंग। बाद में हमने पहले आइडेंटिफाई किया, फिर मेजर किया, फिर उसको बुक्स में लिखेंगे, उसको बुक्स में लिखेंगे, फिनेंशियल टर्म्स में हम बुक्स में लिखेंगे। Are recorded in the books of accounts in monetary terms and in chronological order. पैसों की टर्म्स में हम उसे लिखेंगे, कैसे डेट वाइज लिखते जाएँगे ट्रांजेक्शन्स को। बाद में ट्रांजेक्शन्स को हम क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे। सिस्टमेटिक एनालिसिस करने के लिए हम ट्रांजेक्शन्स को क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे। सिस्टमेटिक एनालिसिस करने के लिए हम ट्रांजेक्शन्स को, इवेंट्स को एनालाइज करेंगे, ठीक है। मतलब एक ग्रुप ऑफ ट्रांजेक्शन होगा, ठीक है। जैसे कि लेजर हम बनाएंगे, लेजर जैसे कि सोनू का अकाउंट बनेगा, मोनू का अकाउंट बनेगा, ठीक है, सेल्स अकाउंट बनेगा, परचेज अकाउंट बनेगा। तो सेल्स अकाउंट में क्या होगा, साल भर में हमने जितना भी सेल्स किया है सब सेल्स अकाउंट में दिख जाएगा। परचेज अकाउंट में साल भर में हमने जितना भी परचेज किया है सब यहाँ दिख जाएगा। मशीनरी अकाउंट, साल भर में हमने मशीनरी खरीदी, बेची, उसमें रिपेयर किया, मेंटेनेंस किया, वो सब हमें मशीनरी अकाउंट में दिख जाएगा। सोनू का अकाउंट, सोनू से हमने कितने पैसे लिए, दिए, माल खरीदा, बेचा, सब उसमें दिख जाएगा। तो ये क्या कर रहे हैं हम, क्लासीफाई कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, लेजर बना रहे हैं। लेजर हमारा सेकंड टॉपिक है, हम देखेंगे लेजर कैसे बनाना है, क्या होता है, सब डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्लासीफाई कर रहे हैं। उसके बाद में हम करेंगे समराइज। समराइज कैसे, साल भर में आ, हम एक ट्रायल बैलेंस बनाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे, कैश फ्लो स्टेटमेंट। तो ये क्या होता है, जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस, कितना सेल्स किया, कितना परचेज किया, कितनी इनकम हुई, कितना एक्सपेंडिचर हुआ, नेट आखिरी में कितना प्रॉफिट हुआ। इस प्रोसेस को हम कहते हैं क्लासीफाइंग, अपना समराइजिंग, ठीक है। ये हम डिटेल में समझेंगे, ये पूरी Accounts की प्रोसेस है। अभी तो सिर्फ डे वन है, सिर्फ हम इसकी टर्म समझ रहे हैं, प्रोसेस क्या होती है वो एक प्रोसेस समझ रहे हैं बस। बाद में एनालाइज करेंगे हम कि भाई साल भर हमने जो भी ट्रांजेक्शन किए, जो भी इवेंट हुआ, इसके वजह से हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, एनालाइज करेंगे। उसके बाद हम इंटरप्रेट करेंगे कि प्रॉफिट हुआ तो कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ, कौन से प्रोडक्ट में कितना प्रॉफिट हुआ, कौन से प्रोडक्ट में कितना लॉस हुआ, हमारा सैलरी कितना जा रहा है टोटल, ठीक है, कौन सा खर्चा हमारा लिमिट के बाहर हो रहा है, कौन सा खर्चा लिमिट के अंदर हो रहा है, कौन से प्रोडक्ट में लॉस हुआ, कौन से प्रोडक्ट में प्रॉफिट हुआ, ये सारी चीज़ें हम इंटरप्रेट करेंगे। ये आपको थ्योरी पढ़नी है एक बार, एक बार आपको ये थ्योरी पढ़नी है पूरी, आपको ये नोट्स मिल जाएंगी। फिर भी मैं एक दो मिनट देता हूँ, आप थोड़ा फास्ट फास्ट में पढ़ लो।
थोड़ा फास्ट फास्ट पढ़ लो इसमें एक बार, ये आपको आई गेस नोट्स मिल जाएगी जल्दी, तो आप नोट्स में से पढ़ लेना इसे एक बार। बाद में हम क्या करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे। हम जो इंफॉर्मेशन जनरेट हुई है, जो बुक्स ऑफ Accounts बनाए हमने, इसे कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। किसे कम्युनिकेट करेंगे, internal and external users. Internal and external users होते हैं हमारे बुक्स ऑफ Accounts के, उन्हें कम्युनिकेट करेंगे। आगे देखते हैं कौन है वो। The accounting information system should be designed in such a way that the right information is communicated to the right person at the right time. जो इंफॉर्मेशन हम कम्युनिकेट कर रहे हैं वो राइट पर्सन को राइट समय राइट टाइम पे मिलनी चाहिए। राइट इंफॉर्मेशन राइट पर्सन को राइट टाइम पे मिलनी चाहिए, ठीक है। तो उसे हम कम्युनिकेट कर रहे हैं। कैसे कम्युनिकेट करेंगे, हम रिपोर्ट्स बनाएंगे, daily, weekly, monthly, quarterly basis पे रिपोर्ट्स बनाएंगे, एनुअल बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएंगे, ये हम कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। तो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे होने चाहिए, बरोबर होने चाहिए। जैसे कि मान लो हमारा सिटी होता है, सिटी के बाहर में चेक पोस्ट होते हैं, पुलिस के चेक पोस्ट होते हैं, और वहाँ पे क्या होता है, वॉकी टॉकी लगी होती है। क्या होता है, वॉकी टॉकी लगी होती है। तो वॉकी सिटी में एक बैंक में चोरी हुई, बैंक में चोरी करके जो चोर लोग थे वो रेड कलर की जीप में जा रहे थे। तो सडनली वॉकी टॉकी पे मैसेज आया, अभी एक लाल कलर की जीप जाने वाली है, उसे रोको मत, जाने दो। वॉकी टॉकी पे मैसेज बजा, रोको मत, जाने दो। वॉकी टॉकी पे मैसेज आया, रोको मत, जाने दो। इसका मतलब डू नॉट स्टॉप, जाने दो। इसका मतलब हुआ do not stop, let it go, है ना। ऐसा जिसने सुना, जो चेक पोस्ट पे था, चेक पोस्ट पे जिसने सुना उसने ऐसा इंटरप्रेट किया, रोको मत, जाने दो, मतलब do not stop, let it go. लेकिन जिसने मैसेज भेजा उसका मैसेज क्या था, रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, ठीक है। जिसने मैसेज सुना उसने क्या इंटरप्रेट किया, रोको मत मतलब रुकाओ मत, जाने दो। लेकिन मैसेज भेजा जिसने उसका इंटर, उसका पर्पस क्या था, रोको, stop, do not let, do do not allow them to go, रोकना है, जाने नहीं देना है। तो देखो सारे वर्ड्स वही है, सारे वर्ड्स वही है, लेकिन इंटरप्रिटेशन तो पूरा अलग हो गया। तो हमें अकाउंटेंसी इतने अच्छे वे में करना है कि जो Accounts हमारी बुक्स यूज कर रहा है, जो अकाउंटेंसी यूज कर रहा है, उसका इंटरप्रिटेशन एकदम सही हो।
जो अकाउंटेंट बताना चाहता है वही यूज़र तक मैसेज पहुंचना चाहिए। जो अकाउंटेंट जो मैसेज कन्वे करना चाहता है वही मैसेज यूज़र्स तक पहुंचना चाहिए। तो हमने हमारी अकाउंटेंसी कुछ इस तरह से मेंटेन करनी चाहिए। तो यूज़र्स कौन होते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल यूज़र्स कौन होते हैं? Users need financial information in order to make important decisions. These users can be divided into two broad categories, internal users and external users. तो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, हमारे बुक्स ऑफ Accounts के दो तरह के यूजर्स हैं, एक होते हैं इंटरनल यूजर्स और एक होते हैं एक्सटर्नल यूजर्स। तो इंटरनल यूजर्स वो होते हैं जो हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के, हमारे फर्म के, हमारे एंटिटी के अंदर के लोग हैं। और एक्सटर्नल मतलब जो बाहर के लोग हैं। अंदर के लोग मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, फाइनेंशियल ऑफिसर होता है, वाइस प्रेसिडेंट होता है, यूनिट के मैनेजर होते हैं, प्लांट मैनेजर होते हैं, स्टोर मैनेजर होते हैं, लाइन सुपरवाइजर्स होते हैं। ये सारे लोग कौन है? हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर के हैं। तो इन्हें क्या होता है, इन्हें भी डेटा लगता है। जैसे कि वाइस प्रेसिडेंट, उसे क्या, उसे पता होना चाहिए कि कितना सेल्स हुआ, कितना परचेज हुआ। स्टोर्स मैनेजर, उसे पता होना चाहिए कि हमने कौन सा प्रोडक्ट, कितना रॉ मटेरियल खरीदा है, हमारे पास अभी इन हैंड कितना रॉ मटेरियल है, क्या रेट का है, हमने कहाँ से खरीदा है, कौन से कौन से डिपार्टमेंट को इशू किया है। ये सारी बातें किसे पता होनी चाहिए? स्टोर्स मैनेजर को। तो ये कैसे पता होगी? जब हम हमारे books of accounts properly maintain करेंगे। हमने रॉ मटेरियल खरीदा, कहाँ से खरीदा, कब खरीदा, कितना खरीदा, कितने रेट में खरीदा, ये सारी इंफॉर्मेशन किसे होनी चाहिए? स्टोर्स मैनेजर को। स्टोर्स मैनेजर ने किसे किसे इशू किया, डिपार्टमेंट ए को दिया, डिपार्टमेंट बी को दिया, डिपार्टमेंट सी को दिया। जो हमने मटेरियल खरीदा था किसने किसने कितना कितना यूज़ किया, ये किसे पता होना चाहिए? हमारे मैनेजर्स को पता होना चाहिए। तो हमारे स्टोर्स मैनेजर को पता होना चाहिए, तो उन्होंने वैसी बुक्स ऑफ Accounts मेंटेन करनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारे थे हमारे इंटरनल यूजर्स। एक्सटर्नल यूजर्स में कौन आते हैं? इन्वेस्टर्स। इन्वेस्टर्स कौन होते हैं? आप में जो रिलायंस इंडस्ट्रीज में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, शेयर्स खरीद रहे हैं, है ना। तो हम कोई भी कंपनी में इन्वेस्ट कर देते क्या है, हम किंगफिशर में इन्वेस्टमेंट करेंगे कि जियो में इन्वेस्ट करेंगे? ऑब्वियसली सर जियो में इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि वो ग्रोथ पे है। ये हमें कैसे पता चलेगी? साहब उसके बुक्स ऑफ Accounts बताते हैं, साहब क्या प्रॉफिट है, क्या ग्रोथ कर रहा है साहब। तो ये कैसे पता चलता है? बुक्स ऑफ अकाउंट से, हमारे फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से। तो इन्वेस्टर्स को यूज होता है। क्रेडिटर्स, हम किसी से लोन लेने जाते हैं, बैंक से लोन लेने जाते हैं, तो बैंक हमारे बुक्स ऑफ Accounts देखता है, इनकम टैक्स रिटर्न देखता है। अगर हमारा प्रॉफिट है, हमारे Accounts अच्छे से मेंटेन है, अच्छा प्रॉफिट कमाते हैं, तभी हमें लोन मिलेगा। मुकेश भाई अगर लोन लेने गए तो लोन मिलेगा क्या? ऑब्वियसली मिलेगा। विज्जू भाऊ, विज्जू भाऊ माल्या अगर लोन लेने गए तो उन्हें लोन मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि उनकी बुक्स में सीधा सीधा दिखा रहा है कि इन्होंने तो हज़ारों करोड़ों रुपया अभी तक इनके एम्प्लॉयज़ को ही नहीं दिया है, है ना, तो इन्हें लोन नहीं मिलेगा। टैक्स अथॉरिटीज़, इनकम टैक्स काय पे लगता है? हमारे प्रॉफिट पे लगता है। तो हम क्या करेंगे, प्रॉफिट कम बताएंगे, फिर प्रॉफिट कम होगा तो टैक्स कम लगेगा, है ना। तो इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ भी हमारे बुक्स ऑफ Accounts देखती है। क्यों? क्योंकि कहीं हमने हमारा प्रॉफिट कम तो नहीं बताया है। अगर हमने हमारा प्रॉफिट कम बताया है तो उन्हें टैक्स कम मिलेगा, इसलिए वो लोग भी हमारे बुक्स ऑफ Accounts देखते हैं। इसलिए वो लोग, तो हमें हमारी इनकम टैक्स, हमारी जो अकाउंटेंसी कर रहे हैं, हमें इनकम टैक्स एक्ट 1961 को ध्यान में रखते हुए भी करना है। कंपनीज, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज से भी, लेबर यूनियन, स्टॉक एक्सचेंज, जो बड़ी कंपनी होती है उनकी बुक्स तो कंपनीज, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज होता है जो कंपनीज का पूरा डिटेल रखता है, एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होती है। लेबर यूनियंस होते हैं, लेबर यूनियन जैसे कि लेबर यूनियन ये क्या है, एक्सटर्नल एजेंसी है, लेकिन हम क्या करते हैं कई बार हमारे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें जो सैलरी पे करते हैं ना उसमें हम बोनस पे करते हैं। कैसे? जिसने जितना पैसा कमा के दिया, जिसने जितना अच्छा काम किया उसको उतना इंसेंटिव्स। तो ये सारी डिटेल्स कहाँ से पता चलेगी किसने अच्छा काम किया? हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट से, ठीक है। तो ये था यूजर्स, ये थे हमारे यूजर्स, किसके? हमारे बुक्स ऑफ Accounts के यूजर्स थे, ये हमारे फिनेंशियल इंफॉर्मेशन के यूजर्स थे। तो कितने तरह के यूजर्स थे? दो तरह के, एक इंटरनल यूजर्स और एक एक्सटर्नल यूजर्स, ठीक है। सो दिस वाज ऑल एकदम बेसिक फंडामेंटल्स थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क था किसका? हमारे अकाउंटेंसी का। हमने आज देखा अकाउंटेंसी कैसा सब्जेक्ट है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, लेकिन प्रैक्टिकल के पहले हमें उसकी थ्योरी भी समझना है। तो अकाउंटेंसी की प्रोसेस हमने देखी। प्रोसेस में क्या था, हमने पहले ट्रांजेक्शन्स को, इवेंट्स को आइडेंटिफाई किया, फिर उसको मनी के टर्म्स में मेजर किया, बाद में हमने उसे बुक्स में रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करने के बाद में उसको हमने अलग अलग हेड में क्लासिफिकेशन किया, बाद में हमने उसकी समरी बनाई, समरी बना के हमने एनालाइज किया, फिर कुछ इंटरप्रेट किया और फिर बाद में हमने उसके एंड यूजर्स को कम्युनिकेट किया, ठीक है। So this was basics of accountancy, ठीक है। आपको इसमें से कुछ लिखना है तो एक बार लिख लो आप, कुछ लिखना है इसमें से, कुछ लिखना है। ये जो मैंने लिखवाया है ये किसी का रह गया है तो एक बार दिखा दो, <coughs> लिख लीजिए जल्दी जल्दी।